हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सवी और आपका स्वागत है मेरे चैनल savifacts में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे 2019 में रिलीज हुई फिल्म Saaho के बारे में, जिसके डायरेक्टर थे Sujeeth. इस फिल्म में Prabhas, Shraddha Kapoor, Jackie Shroff और Neil Nitin Mukesh जैसे कलाकारों ने काम किया है। IMDb ने इसे रेटिंग दी है 10 में से 5.2 और बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म हिट साबित हुई थी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही इंटरटेनिंग वीडियो लाती रहती हूँ। तो आइए फ्रेंड्स, अब जानते हैं Saaho film से जुड़े कुछ अनसुने किस्से जो आपको पता नहीं होंगे। फ्रेंड्स, इस फिल्म का टोटल budget था 350 करोड़ और इस फिल्म ने टोटल 435 करोड़ रुपए कमाए थे। फिल्म का टीजर हिंदी, तेलुगु और मलयालम जैसे 3 भाषाओं में रिलीज किया गया था और वो रिलीज भी 28 अप्रैल 2017 को हुआ था, जब बाहुबली 2 the conclusion का रिलीज हुआ था। साथ ही ये भारत की पहली ऐसी फिल्म है जो कि पूरी IMAX camera के द्वारा शूट हुई थी। Prabhas ने फिल्म के लिए हिंदी सीखी थी, इसलिए फिल्म के डायलॉग हिंदी में उन्होंने खुद बोले थे और इसी के साथ ये फिल्म Prabhas की हिंदी में डेब्यू फिल्म बन गई थी। इससे पहले Prabhas की हर फिल्म हिंदी में डब की गई थी और उन्होंने डायलॉग खुद नहीं बोले थे। फिल्म में किए गए सारे स्टंट्स Prabhas ने खुद किए थे, जिसके लिए उन्होंने बहुत ही कठिन ट्रेनिंग भी ली थी। फ्रेंड्स, Shraddha Kapoor ने फिल्म के साथ साउथ की फिल्मों में अपना डेब्यू किया था। उनको तेलुगु बिल्कुल भी नहीं आती थी, लेकिन फिर भी जो डायलॉग उन्होंने बोले थे वो उन्हें समझ जाती थी। फिल्म का क्लाइमैक्स सीन 100 फाइटर्स के साथ शूट किया गया था, जिन्हें दुनिया भर से बुलाया गया था। फ्रेंड्स, फिल्म मेकर्स ने एक फिल्म मेकिंग वीडियो भी रिलीज किया था यूट्यूब पर, जिसका नाम था शेड्स ऑफ Saaho, जिसको 24 घंटे में ही इतने ज्यादा व्यूज और लाइक मिले थे जितने किसी भी नॉन ट्रेलर या नॉन टीजर को कभी नहीं मिले थे। इस वीडियो ने लाइक्स में रजनीकांत और अक्षय कुमार की फिल्म 2.0 को भी पीछे कर दिया था। फिल्म मेकर्स ने फिल्म में Prabhas के एक सीन्स पर 70 करोड़ रुपए खर्च किए थे, जितना किसी के सीन्स पर आज तक किसी भी फिल्म में खर्च नहीं हुआ था। फ्रेंड्स, अगस्त 2019 में Saaho the game भी रिलीज किया गया था। इसे हैदराबाद की IT company Pixalot lab ने बनाया था। फिल्म का एक पोस्टर ब्लेड रनर 2049 फिल्म से काफी मिलता जुलता था, जिसको फैंस ने सोशल मीडिया में बिल्कुल भी पसंद नहीं किया था और ये कहा था कि ये कॉपी किया हुआ है। फ्रेंड्स, फिल्म के साथ एक controversy भी हो गई थी। आउटसाइनी इंडिया, जो कि एक लगेज और बैग मैन्युफैक्चर कंपनी है, उसने फिल्म के डायरेक्टर और कई स्टाफ मेंबर्स पर केस फाइल कर दिया था। कंपनी का कहना था कि फिल्म मेकर्स ने उनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, जिसमें ये डील हुई थी कि फिल्म में कंपनी का प्रोडक्ट दिखाया जाएगा, जैसा उनके मुताबिक नहीं हुआ था। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आपको भी Saaho film से रिलेटेड कुछ अनसुने किस्से पता है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। Thanks for watching.